आज मैं आपको अपने इलाके में लेकर आया हूँ यह जो बिल्डिंग मेरे पीछे है मैं वहां रहता था और वहां से खिड़की से मुझे यह एक रेस्टराउन दिखता था रेस्टराउन का नाम है कोबे और यह बहुत बहुत मेरे बश्पन के टाइम से है यहाँ मैं कोबे में जाने वाला हूँ और यहाँ एक डिश है जो वर्ड फेमिस है उसे कहते हैं सिजलर मिलते है कैलाश और नजबुल जो कोबे के ओनस है और उन्हें पूछते है के खाने में क्या है इस एरिया को सुक्सागर कहते हैं चौपाटी बीच यहीं है मैं यहां रहता था और जो रेस्टरांट हम जा रहे हैं कोबे वो यहां है चलो जाते हैं तो जैसे मैं कह रहा था यह मेरी बच्पन की यादे हैं और मेरे के लाश के लाश के लाश के लाश के लाश एंड नजमूल और यहां इसी रास्ते पर मेरा बच्पन गुष्ण इसी बिल्डिंग में और मुझे याद है मैं आपको देखा था है हर सुबे खिड़की से फ्रेश फ्रेश बार्केट में जाते हुए टैक्सी बेट के मीट ला कि यह कोबे स्टार्ट कौन से साल में हो नाइटिन सेवंटिफाइव में आज भी 50 साल के बाद भी सिजलर के लिए कोबे फेमिस है और सिजलर अब देखोगे तो कोबे के सिवाए बहुत ज्यादा कई मिलता नहीं है यह सिजलर की आइडिया आप जानते हो कैसे आल गई करहें पर एक कंटीन वा कर थी तो फ्यो एक कंटीन वा कर थी हा तो यह तो था कंटीन की उपैक्सन यूण एप्लेट का और निडिया तो के दखते का नच्सिंजिण अग्स प्लेस एट एपनाफ नडिया तो सं अख़ुगे का आच यहां अग्छिया अग्ड记 हम दूर से ... you can find a predominantly non-veg idea which translates so well into vegetarian dishes. With paneer and cutlets and vegetables and their potato chips or french fries are iconic. What is the most popular dish? I know, but I will ask you then. No, no, you know then. I've been here for so many years, now what do you like over here? I like the shashlik very much and I like the scotch broth very much. Very true. Again, different. And you can find scotch broth anywhere. There is no other place where scotch broth you can find. So, my order is fixed. Scotch broth, satellite, chicken shashlik, steak bun. Caramel casserole. Sizzling bonnie. Sizzling, sizzling. Dessert be sizzling. Sizzling. So, let's go inside and ask what is the food in the food. He must. Sizzling. Sizzling. तो शुरुवाद करते हैं, मैं बने आपको कहा था कि इस आवाज की प्रतिक्षा कर रहाता मैं, तो मेरा सूप आ गया, अभी स्कॉच ब्रॉच सूप जो है, एक क्लासिकल स्कॉटिश सूप है, जो मीट और बाली से बनता है, इसके उपर स्पेशालिटी यह है कि कूटों से या फ्राइड ब्रेड के छोटे-छोटे तुक्रे जाते हैं, और इसे निम्बू निचोड कर, a squeeze of lemon, is what makes the taste just come out, और यह मेरा फेवरिट है, मैं बच्पन से खा रहा हूं से, थोड़ी अगर वैदर थंड है तो यह गरम-गरम स्कॉच ब्रॉच खाने में जो मज़ा है, और इस से पहले कि यह सिज्लिंग कम हो जाए, मैं यह साटलाइट स्टेक को अटैक करता हूं, तो यह सिज्लर है, जैसे हमने डिस्कॉस किया पहले, इसका ओरिजिन जपैन में है, लेकिन यह अब पूरा इंडियन हो गया है, इस इस आवर डिश नो, सैटलाइट स्टेक है, मश्रूम सॉस, इस पर छोटे-छोटे मश्रूम्स है, फ्रेंच पीन्स है, क्रीन पीज है, और यह, यह, एक बड़े, मैं दिखाता हूं आपको, प्रॉब्ल में है कि इतना गरम होता है, इतना गरम होता है कि फूक फूक के खाना पड़ता है, नहीं तो मेरी जबान जल जाएगी, और मैं कुछ टेस्ट नहीं कर पाऊँगा, और कोबे की खासिया था, इस टेक के इस तरफ है, जो इनके पोटेटो चिप्स और ग्रिल्ल्ड अनियन्स, अन्मैच बल, अन्बीटबल, और मेरा दुस्तरा चिछर भी आ गया, हाँ, अहा, इस इस फेमिस चिकन शैशनेक, बीटिफुल, मुष्रूम सॉस, अनियन्स, चिप्स, यह एक कम्प्लीट मील हो जाता है, क्यूकि इसमें मीट है, वेजटबल्स है, सॉस है, मुष्रूम है, काभो हाइड्रिट है, प्रोटीन है, सब कुछ है, एको, और के खिज़ू. यह सहए, वादर्फू. आटाने कि लिए… पाइस्षिन्स की जरूर रथ है, और स्टैमेना की जरूरत है, स्टैमेना बहुत है मेरे पास, पैश्ट्स वोड़ा कम है मेरे पास. यह बापी जए यह यह कोबे की आइकोनिक दिशन चिकन शैश्लिक शैश्लिक वह होता है मीट जो लगाते हैं और अपने देखा जब यह आया तो स्कीवर पे चिकन सा इसमें चिकन है सब वेजटिबल्स है और राइस है देख़ो राइस तरह बडी गुट है चिकन का है चिकन फोड़ा ज्ला वगानिक नीचे से थोड़ा स्मोकी फ्लेवर फुल चावल के साथ थोड़ा प्यास, ग्रिल्ल्ड अनियंज, बड़ा सा फॉक बनाते हैं, with a little bit of chips, थोड़े greens, और बहुत सारा नस्टेल्जिया है. बनाते हैं, तो स्पजब व्यृति जित कमुश्ब लुदाओ, बऌदा सिर्ण में, स्विकस्योद्ध नहीं कारते हैं, वोड़े अच्ते हैं, तो स्विकस्तित क्लिए, वोड़ेश्योग आधे एंट्रेशिक पंगर भावैं, मैं बहुत जाईजी थी मैं आपको कहा कि मेरे बास पेशन्स काम है ना इती का नतीजा है कम पेशन्स काम but I have to tell you one thing मैं जब आता हूँ तो 3-4 दिस नहीं मंगाता हूँ एक दिस मंगा किया आता हूँ आप हो इसलिए मैं मंगा रहा हूँ इतने सारी दिसे ताकि आपको भी एक अंदाजा आए कि यहां क्या-क्या मिलता है परेक्ट हो हिलो मत सर दो सिजलर तो मेरे है लेकिन स्टेक बन खाना बहुत जुरूरी है यह और यह कोबे का सबसे फेमिस स्टेक बन है जो इन फेमिस चिप्स के साथ और इस फेमिस ही मोलते जा रहा हूँ फेमिस कोल्सला के साथ सर्फ होता है लिकिन स्पेशालिटी यहां की सॉसिस है इनका यह मस्टर्ड का जो यहां हममेड मस्टर्ड सॉस है और मैं ऐसे खाता हूँ, दिखाता हूँ कैसे खाता हूँ, यह पहले थोड़ा मस्टर लेते हैं, फिर यह जो है, मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा, यह जो है, साइड में थोड़ा इसको भी लेते हैं, यह लगता है टोमाटो केचप जैसा, लेकिन एक्षली है, पुरा साइस के बदले में पंकिन साइस देटे लेकिन पंकिन साइस ये इतना टेस्टी हो गया, कि यहां पंकिन साइस इसके फ़र इस तेस्ट, और नोट एस रेप्लेस्मेंट फ़ टोमाटो केचप, अभी इसको, एक ऐसे छिप लेते हैं, और इसे थोड़ा अधे, मिक्स करते है ईसे ऐसे ऐसे एसे ऐसे देखो फिर पहले चिप खा लेते हैं पिर एस टेक बन लेते हैं तो सेच मस्टर्ड में डालते हैं मस्टर्ड पंगिन शॉस में और एक बहुत अंदर लेखो वर्धिश नियुक्ति शिंपल है तोस्ट बन है तोस्टेद बटर्ड बन तोस्टेद बटर्ड बन पैटी कच्चा प्यश कच्च प्यास और करंची कच्चा प्याद आता इसमें इसका टेस्टी अलग मुद अर तुमाटो है लगता है बढ़ो नहीं तबाटो नहीं, कुछ नहीं, लेटूस और चीज, अगरी इसको तो अच्छा इसका कोल्स्लोव, मेओनेज में, मेओनेज से बना हुआ कोल्स्लोव और जिंदगी में क्या चाहिए? थोड़ी बड़ बच्पन की आदे, थोड़ा बड़ खाना जो अच्छा है, जो बच्पन से मैं खाते आ रहा हूँ और थोड़ा बड़ा पेट, बस, और कैसे ही है, जिदी में, अभी अगर मेरा पूरा मील सिज्लिंग आ गया है, तो डिजर्ट भी सिज्लिंग ही होना चाहिए, ना, सिज्लिंग डिजर्ट और यह है डिजर्ट, सिज्लिंग ब्राउनी विद आइस्क्रीम, इसको भी फुक फुक कर खाना होगा पुझे, संभाल संभाल के, लेकिन थंद आइस्क्रीम है, तो अब आप बताईए, यह थंद रहा है यह गरम है, क्योंकि आइस्क्रीम भी है, और सिज्लिंग ब्राउनी भी है, तो बताता हूं, रिच चोकलेट सॉस, गरम ब्राउनी, थंद आइस्क्रीम साथ में, तो डेडली गॉम्शन तो यह था मेरा एपिसोड जहां मैं एक नोस्टैल्जिया ट्रिप पर चला गया, खाना जो मैं कितने सालों से खा रहा हूं यहां, एक रेस्टराउन जो लगपक पचास साल पुराना है, और वही के वही, उसी किसम क्या मेनू लेकर, उसी क्वालिटी का खाना लेकर, अभी यह था में लेकर तक खड़ा है, कोबेव, अगर आपको यह एपिसोड अच्छा लगा तो प्लीज राइट तो अस, कमेंट, शेयर कीजेगा, और आते रहिये, खाते रहिये, और पूछते रहिये के खाने में क्या है कहाराँ, slightचाराँ, अग्जा, टाले बिता अअच्छवने की कि अखा, आपको एफा है अगले की खाने अओ कहाराँ ए्ट थी एुश अगर अप्यो का मुबट वयरो के लग्नेू अगलका सबक द थो सrontके हो यह झाया चाह, कि अए सकT CC यह विरी भी आव सेयवे भी। यह भी आव सेया देदेध मैं। यह हुआ बेहर बेहर टोड़ी जहादे दी लोगा तोड़ी